स्वास्थ और सॉंदरी के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को प्लिक करते ताकि हमारे आने वाले वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्ति और संदर्या कोफी के नियमित से त्वचा की डार्क स्पोट्स कम होने लगते हैं साथी पिगमेनटेशन से चुटकारा मिल जाता है जिससे त्वचा साफ निख्री वह जवाने जार आने लगती है इसके साथ ही शहद यानी हनी तवचा को मॉस्चराइज कर तवचा की नमी को बरकरा रखता है शहद तवचा की गहराई से सफाई करता है जिससे चहरे पर मौज़ूद दाग धबे बड़े ही आसानी से रिमूव हो जाते है शहद में एंटी ऑक्सिटेंट, एंटी इंफ्लिमेटरि, एंटी एजिंग और एंटी माइक्रोबियल जैसे गुण पाये जाते हैं जो स्किन के फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करते हैं शहद के इस्तमाल से डार्ड के स्पोर्ट, ब्लैक हेड्स, पिंपल्स जैसे समस्याओं से छुटकारा पाये जा सकता है नियमित अपने चहरे पर शहद लगाने से इसकिन यंग और हेल्दी ने चराने लगती है यू तो काफी और शहद दोनों ही अलग-अलग भी इस्तमाल में लाए जा सकते हैं लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाये जाता है तो बहतर इन फायदा देखनों को मिलता है तो फिर चहरे पर काफी के साथ शहद को कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए बनने गए इस वीडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में एक चमच कौफी पाउडर ले ले इसके बाद इसमें एक से दो चमच शहत यानि हानी डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे अपने फेस पर अपलाई कर ले इसे अपने फेस पर लगाने के लिए अपने चेहरे को किसी गिले तॉली की मदद से साफ कर ले इसके बाद ब्रश की सहायता से इसे अपने पूरे चेहरे पर अपलाई कर ले 20-25 मिनाट तक लगा रहने दे फिर पानी से चेहरा दोले बहतर रिजल्ट पानी के लिए वीक में 2-3 दिन इसे जरूर ट्राय करें कॉफी और शहद से बना पैक इसकिन के लिए काफी फायदे बन माना जाता है नियमित इस पैक का इस्तमाल करने से चेहरे पर जुडिया नहीं परती साथी चेहरा बेदा वो खिला खिला नचराने लगता है तो फिर आज आपने इस वीडियो में अपने चेहरे पर कॉफी के साथ शहद यानि हानी लगाने के कुछ बहतर इन फायदू के बारे में जाना आशा है आपको हमारे ये वीडियो अवश्य ही पसंद आये होगा हमारे नए-नए स्वास्ते और संदरी संबंधी जानकारी को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आये होगते से लाइब और शेयर जरूर करें ताकि इसी तरह हम नए-नए जानकारियां आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद